नमस्कार, न्यूज़क्लिक में आप सबको मैं स्वागत कर रहा हूं। आज मेरा साथ जोड़ रहे हैं बेगूसराय बिहार से Kanhaiya Kumar, Communist Party of India, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के युवा नेता, बिहार में चुनाव प्रचार के लिए गए हैं। कन्हैया, धन्यवाद, आपने न्यूज़क्लिक के दर्शक को आपका समय दिया। लग रहे पिछले कुछ हफ्तों में पूरा चुनावी माहौल बदल गया। एक महीना पहले, डेढ़ महीना पहले आप किसी से सवाल उठाइए, बोलिए कि ये तो एक तरफा Nitish Kumar वापस आ रहे, मुख्यमंत्री बनके, एनडीए का गठबंधन, भारतीय जनता पार्टी आराम से आगे चले जाएंगे। अचानक लग रहा है कि पूरा माहौल बदल गया। सब लोग कह रहे देखो कितने लोग आ रहे तेजस्वी को सुनने के लिए, Nitish Kumar जहां भाषण दे रहे, लोग कह रहे लालू प्रसाद जिंदाबाद। क्या आप समझते हैं ये पूरा ये एक सम, ये एक तरफा और लड़ाई नहीं है, कांटे का टक्कर होने का एक संभावना है? क्या सचमुच बिहार, आप तो जमीन में आप लोगों से बात कर रहे हैं, जमीनी स्तर में बात कर रहे हैं, सचमुच चुनावी माहौल, राजनीतिक माहौल बदल गया?
आ, सर, सबसे पहले मैं आपके सभी दर्शकों को और आपको नमस्कार कहता हूं। और आपने एक सवाल पूछा है, एक्चुअली इसमें कई सवाल हैं। सबसे पहली बात ये कि आपने बिल्कुल ठीक कहा कि अभी से एक डेढ़ महीने पहले ये लग रहा था कि चुनाव एक तरफा है, लेकिन अब ये चुनाव एक तरफा नहीं है। दूसरी बात कि नीतीश जी के खिलाफ गुस्सा पहले से ही पनपना शुरू हो गया था और गुस्सा और बढ़ा है, उसमें वृद्धि हुई है, वो जो एंगर है वो इंक्रीज किया है। लेकिन यह जो एंटी इनकम्बेंसी है उसमें एक खास चीज देखने को मिल रही है कि ये बड़ा सेलेक्टिव है। Nitish Kumar के खिलाफ गुस्सा है लेकिन भाजपा के खिलाफ गुस्सा नहीं है। अब ये चालाकी भाजपा ने कैसे किया है इसको समझना बहुत जरूरी है। बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने इसको प्लान किया है कि जहां अच्छा कुछ है, जहां कुछ अच्छा हुआ है उसका क्रेडिट ले लेना है और जहां कुछ बुरा हुआ है वो नीतीश जी के मत्थे मढ़ देना है। एक उदाहरण मैं आपको देता हूं। बिहार में कुछ महीने पहले चमकी बुखार की घटना हुई और उस बुखार के चलते दर्जनों बच्चों की, नवजातों की जान चली गई। उस वक्त स्वास्थ्य मंत्रालय किसके पास था? BJP के पास। हमेशा से स्वास्थ्य मंत्रालय किसके पास रहा है? BJP के पास। अभी जो कोरोना की समस्या आई तब भी स्वास्थ्य मंत्री कौन है? दिल्ली में भी और पटना में भी BJP के नेता हैं। तो भाजपा ने बड़ी चालाकी से उन्होंने देखा कि चूंकि पंद्रह साल का राज हो चुका है तो एक स्वाभाविक गुस्सा होगा, और बिहार एक ऐसा राज्य है जहां के लोगों के बारे में हर कोई ये कहता है कि बिहार के लोग बहुत पॉलिटिकल होते हैं, तो स्वाभाविक रूप से उनके खिलाफ एक गुस्सा पनप रहा था। भाजपा ने उस गुस्सा को पनपने दिया और अपने आप को सरकार में रहते हुए नीतीश जी से अलग रखा। नतीजा ये हुआ है कि जब एकदम से चुनाव शुरू हुआ तो इनका गठबंधन जो है वो आपस में बिखरा हुआ दिखना शुरू कर दिया। जैसे LJP जो है वो एनडीए का पार्ट है, लेकिन बिहार में वो अलग से चुनाव लड़ रही है। BJP और JDU साथ में चुनाव लड़ रही है, लेकिन अंदर खाने स्थिति ये है कि भाजपा JDU का मदद नहीं कर रही है। तो ये सारी वजहों से क्या हुआ है कि जितना हल्के में एनडीए ये चुनाव को ले रही थी, ये चुनाव उतना हल्का नहीं है। और कई दशकों के बाद बिहार में पहली बार ये हो रहा है कि विपक्ष एजेंडा सेट कर रहा है और सत्ता में बैठे हुए लोगों को रिस्पॉन्ड करना पड़ रहा है। पहली बार ऐसा हुआ है कई सालों के बाद कि जात पात और धर्म के इर्द गिर्द कोई पॉलिटिकल नैरेटिव नहीं बन पा रहा है। हम लोग जो महागठबंधन के पार्ट हैं, हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारा पूरा का पूरा नैरेटिव जय जवान, जय किसान और जय संविधान के आसपास रहे। भाजपा की पूरी कोशिश है कि इसको हिंदू और मुसलमान के आसपास रखा जाए, जिसमें उसको कामयाबी मिलती हुई नहीं दिख रही है। रही बात कि चुनाव जीतेंगे कि नहीं जीतेंगे, देखिए पहले चरण का काम हो गया है। जो प्रचार में जो जोश दिखना चाहिए, सरकार बदलने का जो संकल्प दिखना चाहिए, वो महागठबंधन के समर्थकों के चेहरों पे दिख रहा है, उनकी राजनीतिक क्रियाकलापों में दिख रहा है। रही बात कि ये जो नागरिक आ रहे हैं सभाओं में और रैलियों में, ये वोट में ट्रांसलेट होता है कि नहीं होता है, मुझे लगता है कि ये भीड़ नहीं है, ये बिहार के सचेत नागरिक हैं और अपने खर्चे से अपना काम का नुकसान करके अगर वो रैलियों में आ रहे हैं और कोरोना जैसी बीमारी होने के बावजूद अगर वो निकल करके सड़कों पे उतर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये बदलाव का संकेत है। और यही वजह है कि एनडीए का हाथ पांव फूल रहा है। देखते हैं कि अगले चरण में, क्योंकि प्रचार एक हिस्सा होता है, उस नागरिक को जो रैलियों में आ रहे हैं उसको वोट में तब्दील करना ये दूसरा हिस्सा होता है, ये दूसरी प्रमुख चुनौती होती है। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि ये वोट के रूप में कन्वर्ट हो और बिहार में एक बदलाव हो। बाकी लोकतंत्र में जनता मालिक होती है, जो उनका निर्णय है वो सर्वोपरि है।
अब मैं एक दूसरे सवाल आपसे उठा रहा हूं। देखिए, एक समय कुछ दशक पहले वाम दल बिहार में उनका ताकत था, बहुत सारे विधायक थे वाम दल का, मगर कुछ दिनों से हम, कुछ दशकों से हम देख रहे हैं, आज नहीं लगभग तीन दशक से हम देख रहे हैं कि वाम दल कमजोर हो गए। इस बार लगभग 29 विधानसभा क्षेत्र में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, आपका पार्टी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी का चार, आपके पार्टी का छह और CPIML मार्क्सिस्ट लेनिन उसका 19 उम्मीदवार खड़े हैं। समय बताएँगे, मगर आप क्या लग रहा है कि एक मौका मिला वाम दलों को कि बिहार में एक समय शक्ति था वाम दल का, वाम दल क्या आगे बढ़ेंगे?
इस संबंध में मैं सबसे जरूरी बात यह समझता हूं कि कोई राजनीतिक पार्टी राजनीति से आगे बढ़ती है और राजनीति अगर हमारा दुरुस्त होगा तो हम आगे बढ़ेंगे और राजनीति अगर हमारी दुरुस्त नहीं होगी तो हम और पीछे हो जाएंगे। इसीलिए सीट के टर्म में नहीं सोचना चाहिए। सीट के टर्म में सोचने से राजनीति पीछे छूट जाती है और राजनीति के ऊपर संगठन हावी हो जाता है। राजनीति और संगठन अलग-अलग चीज नहीं है। घड़ा पानी को रखने के लिए ही होता है। अगर पानी के स्वभाव को नहीं देखेंगे तो घड़े का निर्माण भी उस रूप में हम नहीं कर पाएंगे। ये दोनों आपस में डायलेक्टिकली जुड़े होते हैं। बिहार में हुआ ये कि हम अपनी राजनीति में कहीं ना कहीं पीछे हुए और मैं समझता हूं कि जो काम 2020 में हो रहा है इसका प्रयास CPI ने 1990 में ही किया था और वो प्रयास को लगातार आगे बढ़ाने की जरूरत थी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि उस राजनीति को आगे नहीं बढ़ाया गया और आगे नहीं बढ़ाने का नतीजा ये हुआ कि CPI जब 1990 में सरकार में थी तो आडवाणी जी का रथ बिहार में रोका गया लालू जी के द्वारा, लेकिन आडवाणी जी की पार्टी नहीं रुकी, आडवाणी जी का पॉलिटिक्स नहीं रुका और आज 2020 में लगभग 30 साल के बाद वो सबसे बड़ी चुनौती बन गई है। और स्थिति यहां तक पहुंच गई है कि जो लेफ्ट पार्टी अलग-अलग लड़ती थी आज इनको मिल करके RJD और Congress के साथ चुनाव लड़ना पड़ रहा है। और मैं राजनीति की बात इसलिए कर रहा हूं कि जब हम राजनीति में ये सिंप्लीफिकेशन करते हैं ना, BJP इक्वल टू Congress, ये सिंप्लीफिकेशन के चलते, ये जनरलाइजेशन के चलते बहुत सारा प्रॉब्लम क्रिएट होता है। सवाल पार्टी का नहीं है, सवाल पार्टी किस पॉलिसी को लेकर के चल रही है उसका है। वामपंथी पार्टियों को एक बात समझने की जरूरत है, नियो लिबरल पॉलिसी इंप्लीमेंट होने के बाद सोसाइटी का क्लास कैरेक्टर बदलना शुरू हो गया है। साइंटिफिक टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन के बाद सोसाइटी का क्लास कैरेक्टर बदलना शुरू हो गया है। अगर हम इलेक्टोरल प्रेजेंस को बढ़ाना चाहते हैं तो एक टेक्टिकल लाइन हमको अपने साथ रखना पड़ेगा कि लेफ्ट, प्रोग्रेसिव, डेमोक्रेटिक, सेकुलर पार्टियों को हम इकट्ठा करें और BJP को इलेक्टोरली हम डिफीट करें। लेकिन सिर्फ इससे काम नहीं चलेगा। जब तक हम नेता से ध्यान हटा करके नीति पे अपना ध्यान केंद्रित नहीं करेंगे, जब तक हम नियो लिबरल पॉलिसी को और उसके डायलेक्टिक्स को नहीं समझेंगे, तब तक कुछ सीट जीत जाने से भी काम नहीं चलने वाला है।
आपने विचारधारा के बात किया, आप नीति नैतिकता का बात मैं करना चाहता हूं। आज वाम दल, राष्ट्रीय जन राष्ट्रीय जनता दल और Congress के साथ मिलके गठबंधन बना के आप लोग चुनाव लड़ रहे हैं। बहुत लोग कह रहे हैं आपका विरोधी दल कहे कि ये इसमें क्या नीति है, क्या क्या राजनीति है, इसमें क्या विचारधारा है, एक सुविधावादी एक गठबंधन, ये सुविधावादी राजनीति है। आ, मैं उदाहरण चार पांच उदाहरण देता देना चाहता हूं। आप तो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के छात्र थे, आपने जरूर चंद्रशेखर प्रसाद का नाम जरूर सुना होगा। उन्नीस सौ सत्तानवे साल में चंद्रशेखर प्रसाद का हत्या के पीछे कौन आरोपी थे, इसका नाम आप जानते हैं, इसका नाम शहाबुद्दीन है, बीबी का नाम है हिना शबाब। ये है राष्ट्रीय जनता दल का इतिहास। तो ये ऐसे बहुत सारे और भी उदाहरण मैं देना चाहता हूं, रीतलाल यादव और भी ऐसे। तो ये आप लोग का वाम दल का छवि तो खराब नहीं हो जाएगा जा रहे कि आप किसके साथ गठबंधन बनाया, ये क्या राजनीति है? ये आप समाजवाद में विश्वास करते हैं, आप कम्युनिज्म में विश्वास करते हैं, कौन सा राजनीति है ये? सुविधावादी राजनीति है जी।
देखिए, एक बात तो ये है कि मैं अपनी पार्टी का मन मेंबर हूँ और मैं अपनी पार्टी के बारे में जवाब दे सकता हूँ। मैं Congress पार्टी का, RJD का या सीपीएम का या CPIML लिबरेशन का तो जवाब नहीं दे सकता। लेकिन आप कह रहे हैं कि गठबंधन बनाए हैं, ठीक है, तो गठबंधन तो जो राजनीतिक दल हैं आप उन्हीं के साथ गठबंधन बनाएंगे, ठीक है। अब जो है हम सीपीएम के साथ गठबंधन बनाए हैं, अब सीपीएम के ऊपर भी बहुत सारा आरोप है, CPIML के ऊपर भी आरोप है, CPI के ऊपर भी बहुत सारा आरोप है, RJD के ऊपर आरोप है, Congress के ऊपर आरोप है। तो मैं सारे आरोपों का अगर जवाब देने लगूं तो ये जो है ऐसा लगेगा कि हम बाकी सभी पार्टियों के प्रवक्ता के तौर पे उनके सारे आरोपों का जवाब दे रहे हैं। हम क्यों गठबंधन बनाए हैं इसका मैं जवाब देना चाहता हूं। सबसे पहली बात तो हमारा गठबंधन किसी एक पार्टी से नहीं है, पहली बात। ये पांच पार्टियों का गठबंधन है और पांच अलग-अलग पार्टियां हैं। लेफ्ट पार्टी भी आपस में कोई होमोजीनियस कैटेगरी नहीं है। अभी हमने 2020 में जो गठबंधन बनाया है वो क्यों बनाया है? ये गठबंधन हमने बनाया है कि हम महंगाई और दंगाई दोनों को एक साथ रोकना चाहते हैं।
महंगाई बढ़ रही है देश में आर्थिक नीतियों के चलते और दंगाई बढ़ रहे हैं राजनीति में राजनीतिक नीतियों के चलते। आप राजनीति और अर्थनीति, इकोनॉमी और पॉलिटिक्स, अगर दोनों चैलेंज को लेते हैं एक साथ, तो आपके सामने सबसे बड़ी चुनौती ये है कि आप सत्तारूढ़ जो दल है, जो रूलिंग पार्टी है, उसके खिलाफ अपोजिशन को आप इकट्ठा कैसे करेंगे। यहां मैं जॉर्ज दिमित्रियोव को कोट करना चाहता हूं। दिमित्रियोव ने कहा कि अगर सोशल डेमोक्रेट और कम्युनिस्ट आपस में नहीं लड़ रहे होते तो हिटलर नहीं होता, मुसोलिनी नहीं होते। तो उस उस आइडियोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग के तहत कोई जो पार्टी है वो 24 कैरेट का शुद्ध सोना तो है नहीं, हर पार्टी के साथ कुछ ना कुछ दिक्कत है। तो उन दिक्कतों को देखने की बजाय, उन असहमतियों को देखने की बजाय हम सहमत कहाँ हो सकते हैं उसको ढूंढना बहुत जरूरी है। डाइवर्जन को आइडेंटिफाई करने की बजाय कन्वर्जन कहाँ पे हो सकता है हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और हमने ये आइडेंटिफाई किया है कि 90 की जो राजनीति होती थी, जात पात की राजनीति या धर्म का झगड़ा, उससे बाहर आ करके आज 21वीं सदी में जो नौजवान राजनीति में आ रहे हैं, चाहे वो राष्ट्रीय जनता दल के नौजवान हो, चाहे वो CPIML लिबरेशन के नौजवान हो, चाहे वो CPI के हो या सीपीएम के हो, उन नौजवानों में एक बहुत बड़ा बदलाव आया है। और बदलाव ये है कि वो चाहते हैं कि राजनीति जात पात पे केंद्रित ना हो करके, धर्म पे केंद्रित ना हो करके, रोजी रोजगार के सवाल पे केंद्रित होना चाहिए।
अब अब आप जब लोकसभा चुनाव लड़े थे, आप आपका जो जो नतीजा आया है, क्यों आया है ये भी बताइए। इसके कोई जात का कोई भूमिका नहीं था?
जितना वोट हमको मिला था वो किसी एक जाति या एक धर्म का वोट नहीं है, क्योंकि हमको दो लाख सत्तर हजार वोट मिला था और दो लाख सत्तर हजार वोट एक जाति या एक धर्म का वोट हो ही नहीं सकता है। इसका मतलब ये है कि जाति बिहार की राजनीति की एक सच्चाई है, इसको हम स्वीकार करते हैं, लेकिन जाति ही एकमात्र सच्चाई नहीं है। अगर जाति ही एकमात्र सच्चाई होती तो आज Bihar Chunav में पलायन मुद्दा नहीं बनता। और आप मुझे बताइए कि बिहार में कौन सी ऐसी जाति है जिसके साथ पलायन की यह समस्या नहीं जुड़ी हुई है? चाहे अगरा हो या पिछड़ा हो, हिंदू हो या मुसलमान हो, महिला हो या पुरुष हो, बूढ़ा हो या नौजवान हो, सबको पलायन करना पड़ रहा है। दूसरा, रोजगार का जहां तक सवाल है, कौन सी ऐसी जाति है जिसमें बेकारी समस्या नहीं है? चाहे स्वास्थ्य का सवाल हो, आप मुझे बताइए कि डेंगू का मच्छर जात पूछ करके काटेगा क्या?
मलेरिया का मच्छर धर्म पूछ करके काटेगा क्या?
या या कोरोना का वायरस, या कोरोना का वायरस।
कोरोना ये जात पूछ करके तो नहीं इन्फेक्ट करेगा। तो ये एक राजनीति थी और उसके जो है अपने नुकसान और फायदे भी थे। और मैं समझता हूं कि अगर वो राजनीति खरी हुई तो शायद उसकी प्रासंगिकता भी रही होगी, लेकिन आज वक्त बदल गया है और इस बदले हुए वक्त में हम क्या देख रहे हैं? हम देख रहे हैं कि देश की इकोनॉमी माइनस चौबीस परसेंट चला गया है और अंबानी जी की संपत्ति जो है बढ़ गई है। ऐसा कैसे संभव है कि देश गरीब हो रहा है और एक इंसान अमीर होता जा रहा है? ये एक प्रोमिनेंट सवाल है। आज भारत में भी 99% वर्सेज 1% का क्वेश्चन इमर्ज कर रहा है। इसीलिए हम कहते हैं कि बिहार की लड़ाई भी साझी लड़ाई है। इवन हम लोग जो मुद्दा उठा रहे हैं वो मुद्दा भाजपा के समर्थकों का भी मुद्दा है। भाजपा के समर्थक भी बेरोजगार हैं, भाजपा के समर्थकों को भी अच्छा इलाज नहीं मिल रहा है, भाजपा के समर्थकों के बच्चों को भी पढ़ने के लिए बाहर जाना पड़ता है, इलाज कराने के लिए बाहर जाना पड़ता है। ये एक साझा संघर्ष है और इस साझा संघर्ष को साझे तौर पे हमको लड़ना पड़ेगा। हम लोगों को ये समझना चाहिए कि बिहार के लिए आज जरूरी क्या है। बिहार के लिए जरूरी ये है कि उसके पास जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उसको एक्सप्लोर किया जाए, ह्यूमन रिसोर्स का मैनेजमेंट किया जाए, पलायन को रोका जाए, बिहारी डायस्पोरा का इस्तेमाल करते हुए बिहार में नए तरीके का डेवलपमेंटल वर्क किया जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाए। मुझे एक बात बताइए कि जो लड़के कोटा में इंजीनियरिंग की तैयारी करने के लिए जाते हैं और जो बिहार के लड़के कोटा में ही टीचर बनकर के उन बच्चों को पढ़ाते हैं, तो पढ़ने वाला बिहारी, पढ़ाने वाला बिहारी, तो कोचिंग राजस्थान में क्यों चलेगा? पटना में चलना चाहिए उसको।
एक मिनट कन्हैया, मैं कोटा के बारे में कह रहा हूं। उत्तर प्रदेश सरकार ने बस भेजा था कोटा में, नीतीश जी क्यों नहीं भेजा? ये ये सवाल शायद नीतीश जी जवाब दे सकते हैं, मगर अप्रैल महीना में और मई महीना में बिहार का मुख्यमंत्री नीतीश जी ने बार बार कहा, जो प्रवासी मजदूर है आप जहां हैं वहीं रह जाइए, यहां मत आइए, घर मत आइए। तो ये क्या सचमुच आप लग रहे हैं एक चुनावी मुद्दा बन गया? क्योंकि बहुत सारे प्रवासी मजदूर वापस चले गए, क्योंकि रोजगार के लिए, जीविका, अपना जीविका के लिए उनको और कहीं जाना पड़ रहा है।
देखिए, इस आधार पे लोग वोट करेंगे कि नहीं करेंगे ये एक अलग मसला है, लेकिन पॉलिटिकल नैरेटिव में ये मुद्दा है।
मैं आपको कहता हूं कि कई बार पॉलिटिकल नैरेटिव बन जाता है, लेकिन उसके आधार पे वोटिंग नहीं होती है। वोटिंग पुराने नैरेटिव के ही आधार पे होता रहता है। जैसे जाति का सवाल है, आपने कहा कि बिहार में जाति एक सच्चाई है, बिल्कुल ठीक बात है, और बिहार में ही ये सच्चाई नहीं है, ये पूरे देश की सच्चाई है। अलग बात है कि बिहार और उत्तर प्रदेश के लोग बदनाम हैं। जाति के आधार पे वोटिंग पूरे देश में होता है, पूरे देश की सच्चाई है ये। तो नैरेटिव जो है ये बना हुआ है, कास्ट का नैरेटिव ऑलरेडी सेट है, लेकिन पलायन, रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य, वृद्धा पेंशन, समान काम का समान वेतन, आप यूं कह लीजिए कि एक वेलफेयर स्टेट का मुद्दा धीरे धीरे इस देश में एक पॉलिटिकल नैरेटिव का रूप ले रहा है और बिहार में ये काम बहुत एडवांस तरीके से हुआ है। तो नैरेटिव में तो कम से कम पलायन एक मुद्दा है, इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन वोट इस आधार पे होगा कि नहीं होगा ये देखने वाली बात है।
ठीक है, ओके ओके, अच्छा कन्हैया, पंद्रह साल आपका Lalu Prasad Yadav जी, राबड़ी देवी जी, उनका शासन था। उसके बाद पंद्रह साल और Nitish Kumar के शासन थे, कुछ बीच में जीता जीतन राम मांझी भी मुख्यमंत्री थे। आज भी Nitish Kumar जी कहते हैं वो कुशासन थे, जंगल राज। और आज भी भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड के लोग बोले Nitish Kumar सुशासन बाबू है। तो बात अभी ये होता है, आप जानते हैं बहुत सारे घटना, एक क्यों बेरोजगारी का बात आपने किया, शिक्षा के बात आपने किया, फिर भी मेरा कहना है कि पहले पांच साल, पहले दस साल जब Nitish Kumar मुख्यमंत्री थे, भारत आ, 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 बिहार का मुख्यमंत्री थे 2005 से समझ लीजिए 2010, उस समय लोग कहते हैं सड़क बना, स्कूल बना, साइकिल मिला मुफ्त में। आज भी लोग कह रहे हैं कि प्रवासी मजदूर वापस आ गए हैं तो उनको मनरेगा में काम मिल रहा है। तो अभी भी लोग एक एक हिस्से हैं जो कहते हैं नहीं, अभी भी Nitish Kumar के जिस समय मुख्यमंत्री थे, बिहार का शासन उसी समय खराब नहीं था, और लोग आज भी याद कर रहे हैं 1990 से 2005 जिस समय जंगल राज चल रहे थे। तो आपका क्या लग रहा है, माहौल बदल गया या नहीं बदल गया? क्योंकि Nitish Kumar अभी भी याद दिलाते थे लोगों को।
अच्छा, एक बात बताइए, आपकी उम्र हो गई है और आप अपने जवानी के दिनों को याद करें तो आप जवान थोड़ी हो जाएंगे। ये आपका नॉस्टैल्जिया हो सकता है कि आप अपने जवानी के दिनों को याद करें, लेकिन रियलिटी को तो आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा ना कि अब आप जवान नहीं रहे हैं, आपकी उम्र हो गई है। दूसरे की कमियां गिना करके हमारी अच्छाई तो नहीं साबित हो जाएगी।
तो मैं समझता हूं कि इस बात में अनावश्यक फंसने की जरूरत नहीं है। ये चुनाव पंद्रह साल वर्सेस पंद्रह साल का चुनाव नहीं है। ये चुनाव इस बात का है कि आने वाले पंद्रह साल में क्या होगा और क्या होना चाहिए। मैं आपको बताता हूं कि मेरी उम्र तैंतीस साल है, तो इस हिसाब से हमने तीस साल जो है ये दोनों ही शासन देखे हैं, दोनों का अनुभव हमारे पास है। तो क्या हम इस तीस साल के बारे में सोचते रहें या हम आने वाले तीस साल के बारे में सोचें, जब हम आपकी उम्र में हो तो हम ये कह सकें कि हमने बिहार को बदलने की कोशिश की है।
अच्छा, एक सवाल और है। हमारा माननीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने चुनाव प्रचार के समय पहले भी किया था, पांच साल पहले भी किया था, 2019 में भी किया था। वो राष्ट्रीय मुद्दा के बारे में कहते हैं, जैसे उन बात करते हैं आपका कश्मीर, लद्दाख में चीन के साथ जो संघर्ष हुई थी, ये सारे विषय के ऊपर प्रधानमंत्री Narendra Modi जी बातचीत कर रहे हैं, उनका वो जब चुनाव प्रचार कर रहे हैं, राष्ट्रवाद एक उनके लिए बहुत बड़ा एक मुद्दा है। तो मेरा सवाल यह है कि हम जानते हैं ये लोकसभा चुनाव नहीं है, ये विधानसभा चुनाव है, मगर सचमुच ऐसा है कि स्थानीय मुद्दा और राष्ट्रीय मुद्दा एक दूसरे के साथ, आप जैसे कहा डायलेक्टिकल रिलेशनशिप, कौन ज्यादा महत्वपूर्ण है बिहार के आम जनताओं के लिए, वोटर के लिए स्थानीय मुद्दा, ये जो राष्ट्रीय मुद्दा है? 2019 में आपने देखा चुनाव का क्या, क्या नतीजा था लोकसभा चुनाव का। उस समय, उससे पहले पुलवामा बालाकोट का घटना हुई थी। तो इस बार मोदी जी जब राष्ट्रवाद के बात करते हैं, ये चुनाव के ऊपर कुछ असर पड़ने वाले हैं? आपको क्या लग रहा है? या जो तेजस्वी मुद्दा उठा रहे हैं कि हम 10 लाख युवाओं को नौकरी देंगे, कौन सा बड़ा मुद्दा है, बेरोजगारी या राष्ट्रवाद?
देखिए, मेरा ये कहना है ना कि आजकल सारे मुद्दे ग्लोकल हैं। ग्लोकल वर्ड का इस्तेमाल मैं इसलिए कर रहा हूं कि पेरिस में कोई घटना घटती है उसका असर जो है बेगूसराय में पड़ता है, और बेगूसराय में कुछ होता है उसकी चर्चा न्यूयॉर्क में होती है, हैं? तो आज इस तरीके से आप नेशन बाउंड्री के आधार पे या with in nation state boundary के आधार पे ये कैटेगराइजेशन नहीं कर सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात कि प्रधानमंत्री बोलते हैं, प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री कुछ भी बोल सकते हैं, वो देश के प्रधानमंत्री हैं, उनको मन करेगा तो वो बांसुरी लेकर के जो है गाना गाना शुरू कर देंगे। तो वो प्रधानमंत्री हैं, उन, उनको क्या बोलना है ये हम लोग तो तय नहीं कर सकते हैं। रहा बात कि बिहार के लिए क्या जरूरी है, भाई बिहार के लिए तो यही जरूरी है ना कि अपने ही देश में वो प्रवासी हो गए, बताइए, प्रवासी तो आप तब होते हैं ना जब देश से बाहर जाते हैं। जब आप अपने ही देश में प्रवासी हो गए तो हमारे लिए सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि हमको हर चीज के लिए अपना राज्य छोड़ करके बाहर क्यों जाना पड़ता है, हमारे लिए रोजगार के अवसर क्यों नहीं पैदा हुए हैं, क्यों बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला है, लाखों करोड़ की घोषणा की गई वो बिहार की जमीन पे क्यों नहीं उतरा है। हमारे लिए तो यही मुद्दा है। बाकी प्रधानमंत्री जी की इच्छा है, उनकी इच्छा सर्वोपरि है, वो जो बोलना चाहते हैं बोलें। बिहार की जनता, लोकतंत्र में जनता मालिक होती है, उसकी इच्छा भी सर्वोपरि है, उसको जो करना होगा वो करेगी। अब 28 तारीख को करेगी, 3 तारीख को करेगी, 7 तारीख को करेगी और 10 तारीख को उसका परिणाम मिलेगा। थोड़ा सब्र बना करके रखना चाहिए। बिहार की जनता बता देगी कि कौन सा मुद्दा इंपॉर्टेंट है।
एक सवाल मैंने पहले ही उठाया था और उसका आपने जवाब दिया, मगर पूरा जवाब आपने नहीं दिया। ये है आपका LJP, हाँ, आप Chirag Paswan के बारे में कहते हैं, आपका, आप इस कैसे विश्लेषण करते हैं? लोकतांत्रिक जनता पार्टी कह रहे कि हाँ, हम सिर्फ Nitish Kumar जी के खिलाफ उम्मीदवार खड़ा करेंगे और हम मोदी जी को समर्थन करते हैं।
बिहार के किसी चाय दुकान पे आप बैठ जाइए, कोई बच्चा भी इस सवाल का जवाब आपको दे देगा। आज मैं शाम में एक बच्चे से बात कर रहा था तो उसने कहा कि भैया गंगाधरी शक्तिमान है, LJP ही BJP है। तो ये बात बिहार के हर किसी को समझ में आ रहा है कि BJP की ही ये चाल है कि ये चिराग से अपना घर रोशन कर रही है और नीतीश जी का घर जला रही है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम चिराग जी का विरोध कर रहे हैं, ये बात समझना बहुत जरूरी है। चिराग एक युवा नेता है, चुनाव लड़ रहे हैं, चुनाव लड़ने का उनका अधिकार है और कोई भी पार्टी और कोई भी व्यक्ति चुनाव लड़ती है और उनको लड़ना चाहिए। और मैं किसी भी पार्टी को वोट कटवा या किसी बड़ी पार्टी का ए टीम या बी टीम नहीं बोलता हूँ, तो इस रूप में मैं उनका विरोध नहीं कर रहा हूँ। लेकिन बिहार के जनमानस में, आम आवाम में यह बात पॉपुलर हो चुका है कि चिराग जी को खड़ा किया है भाजपा ने नीतीश जी को सेट करने के लिए।
आपका कहना है कि ये दिखाने के लिए क्या है और पूरा चुनाव के बाद ही आप नहीं कह रहे,
ये ये मेरा नहीं कहना है, ये मेरा नहीं कहना है, ये बिहार के जन जन का कहना है, ये जनमानस की बात है।
तो मतलब अगर वो मुख्यमंत्री बनेंगे कि नहीं वो अलग बात है, मगर वो कमजोर हो जाएंगे, ये तो लग रहा है साफ। क्या नीतीश जी कमजोर हो जाएंगे?
यही तो सब, यही तो सबसे बड़ा गेम है सर, और यही चल रहा है। और आप जो सब लोग बाहर से बिहार के चुनाव को देख रहे हैं, मुझे लगता है इस साजिश को भी पर्याप्त ध्यान देने की जरूरत है जो बिहार की राजनीति में अभी चल रहा है।
मैं, मैं युवाओं के साथ आपने Chirag Paswan के बारे में कहा युवाओं का नेता है, कुछ लोग कहते हैं आप भी युवाओं का नेता है, और लोग कहते हैं इससे पहले वाम दल को युवाओं ने समर्थन नहीं दिया। क्या लग रहा है थोड़ा बहुत माहौल बदल रहे हैं और अल्प उम्र के युवाओं ने आज वाम दल को समर्थन करेगा कि नहीं? आपका क्या लग रहा है?
आप देखेंगे क्या क्या होता है सर। जिस तरह से नौजवानों का समर्थन हम लोगों को मिल रहा है, हर सेक्शन का समर्थन मिल रहा है, हम लोग बदलाव की उम्मीद करते हैं और ये उम्मीद हकीकत में तब्दील होता है कि नहीं होता है ये दस तारीख को पता चल जाएगा।
और 10 तारीख के बाद फिर हम विश्लेषण करने का शायद एक मौका मिलेगा।
हाँ जरूर सर। चलिए, thank you sir, thank you.
धन्यवाद और आप लोग
आपके सभी दर्शकों को नमस्कार।
धन्यवाद न्यूज़क्लिक का दर्शक, आप सबको मैं कहना चाहता हूं आप लोग देखते रहिए न्यूज़क्लिक।